अगर हमने पोर्शन को देखा तो साइंस के टेक्स्ट्बूप के लास्ट पेज में आपको बता चलेगा कि अच्छली हमारों चा पोर्शन है वो कैसे डिवाइड किया हुआ है तो वो डिवाइड है इंटो पार्ट वान और पार्ट तू तो हमने पार्ट टू से स्टार्ट किया था और हम लोगों ने लेसन नमबर सिक्स को फिनिश कर लिया हमने लेसन नमबर वान को फिनिश कर लिया तो हम गोड़ा सा स्लाइड अपन डाउं हो रहे है ठीक है तो अब अगर हमने सिक्वेंस बाइस देखा पार्ट वान और तो पार्ट 2 का लेसन नमबर 6 और लेसन नमबर 7 तो अब सबसे पहले मैं आपको स्लाइट इंट्रोडक्शन दिल दे देती हूँ कि actually हम लोग जो स्टडी कर रहे हैं वो कौन से टॉपिक को पच्व को लेट कर के स्टडी कर रहे हैं तो फॉस्ट हमने स्टडी किया था ऑगालोजी सेकंड जो लेसन नमबर 1 की किया था इस फ्रोंफिजिक्स और अब को जो लेसन नमबर 7 को स्टार्ट कर रहे हैं It is रॉम एविएस ठीक है तो आपने जो बच्पन से environmental science को study किया हुआ है और it is very very compulsory कि हमें हमारे atmosphere में या हमारे surrounding में कौन कैसे work करता है किसका क्या role होता है यह हमें पता होना compulsory है तो इसी चीज़ को हमें study करना है in lesson number 7 तो इस lesson number 7 का जो नाम है वो है energy flow in an ecosystem तो अब ecosystem आपको बता है ecosystem means whatever the surrounding around you तो आपके जो बिलकुल आस पास में जो कुछ भी आपको दिखाया दिता है living non living यह सारी चीज़े जिसमें include होती है it is counted in ecosystem तो आपने last classes में भी EBS study किया था तो यह गंबल सरी topic है हमें बता होना चाहिए हमारे surrounding के बारे में तो अब हम लोग चलते हैं सबसे पहले हमारा जो topic है introduction हमें होना चाहिए पता सारी चीज़े तो इसके लिए हमें introduction कंबल सरी है जैसे ही video start हुआ तो मैंने सबसे पहले आपसे कहा कि हम लोग जिस channel को study कर रहे है it is swapnil study circle तो फिर उसके बाद मैंने अपना नाम बता दिया ठीक है तो हमने क्या किया एक दूसरे से introduce कर आए बट अभी fact यह है अगर हम class में रहते हैं तो two way interaction होता है राइट बट मैं तो वीडियो में आपसे बात कर रहे हूं तो आप मुझसे बात नहीं कर पार है बट मैंने मेरा introduction आप तक दे दिया है तो सारी चीज़ों का introduction compulsory है तो इसलिए अब हम लोग जिस topic को study करने बाले है उसका भी introduction होना चाहिए आप लोगोंने जो last classes में study किया था कुछ topics कुछ words मैं आपको याद करा देती हूं remind करा देती हूं कि आपने क्या क्या study किया था आपने किया था producers है ना producers आपको पता है जो greenery है जो green plants है they are called as producers फिर उनको खाने वाले consumers राइट फिर हमने study किया था saprotrogs तो वो saprotrogs जिनको हम saprophides भी बोलते हैं है ना तो यह सारे words आप लोगों को पामिली है गया और उसके साथी साथ microorganism तो microorganisms का क्या काम है कि जब भी livings या non-livings जितना भी है जो वेस्ट हो जाता है या जिसका death हो जाता है तो microorganism क्या करते है उनको खा जाते है और उनको खा कर वो अपना पेट तो घरते है बट वो हमारे ecosystem को healthy create करते है तो हम लोग एक small example ले ले लेते हैं जैसे कि हमारे घर से जो waste निकलता है तो एक साथा बनाना पिल ले लेते हैं केला आप काते हो अंदर का बट बाहर का जो चिलका है हो तो आप फेक देते हो तो एक दिन मैंने ऐसे कि मैंने खा लिया और मुझे यह चेक करना था कि वो कितने दिनों में decompose हो जाता है और वो कौनसे process के through decompose होता है तो मैंने देखा कि जब मैंने खाकर वो बनाना पिल फेक दिया तो उसे मैंने जमीन के उपर फेक दिया था तो जो बिटी थी वहां से कुछ अचिछ माइक्रोगानिसम्स आय होंगे होंगे इसलिए होल रही हूं क्योंकि मैंने के डाल से तो नहीं देख पाते हूं तो मैंने देख पाते हूंगे और फिर कुछी समय के बाद में विदिन 4 आर्स तो जो केले का चिलका था वो ब्लाकिश कलर में करबोट होते चला गया इसके बाद में मैं उसको दो दिन के बाद में मैंने उसे देखा तो कंपलीट हो आप ड्राइ हो गया था और फिर कुछी और दिनों में विदिन 7 देज और 10 देज में वो कंपलीट डिसपीर हो गया तो आक्चिली मैं आपको क्या बदाना चाहती हूं कि जो भी living है या non living है तो इनको जो finish करने का काम करते हैं वो है microorganisms तो microorganisms play very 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 important role in this means in ecosystem तो आप जरण सौचो ना कि अगर कच्छरे को ख़तम करने वाला ये जो microorganisms है या decompose करने वाला जो microorganisms है ये नहीं होता तो आज इतने समय के पहले से जो कच्छरा निकलते आ रहा है wet garbage तो वो हमको अंकों के सामने दिखाई देता था तो अगर हमने हमारे गर के जो wet garbage वाला जो dust bin होता है उसके पास अगर हम गया तो हमें बड़ी सी गंदी सी smell आ जाती है reason क्या है तो क्योंकि वो कच्छरा में हो जाता है decompose होना start हो जाता है और अगर हमने उसी कच्छरे को मिटी में डाल दिया तो वो उच्छी समय में मैनियर में convert हो जाता है and it happens only just because of microorganism तो अब जलो हम लोग इन साब भी वर्ड से familiar हो चुके है तो हम हमें देखना है कि हमारे यह जो various kind के जो हमने study किया producers हमने study कर लिया consumers साप्रोफ्राइट्स है ना और हमने देखना microorganisms तो इनका जो level है वो जिसे हम tropic level कहते हैं यह कैसे होता है हमारे आसपास में बट उसके पहले कुछ और new words तो हमारे पास में है सबसे पहला primary consumer ठीक है यह जिसे हम कहते हैं herbivores तो primary consumer और herbivores तो आपको जैसे ही नाम समझ में आ रहा है तो पता चल रहा है कि भई primary consumer क्या है तो वो जो green plants को खा जाते हैं the early stage में तो example है हमारे पास में grasshopper, squirrel, elephants, goat, cow यह सब कुछ क्या करते हैं greenery को खा जाते हैं तो हम इसको होल सकते है primary consumers और herbivores then हमारे पास में है secondary consumer तो secondary consumer में उसका जो और नेम है like is carnivores तो आपको क्या समझना है कि carnivores क्या करते हैं carnivores वो होते हैं जो primary consumers को खा जाते हैं okay greenery को नहीं खाते है primary consumers को खाने भाले जो हो है secondary consumers या फिर हम उसे बोलेंगे carnivores examples are frog owl etc then इसके बात जो हो रहा है that is apex on top consumers तो top consumer क्या कर रहा है जिसका एकदम top consumer तो इसका नाम से अपको धान में आ रहा है तो यह top consumer क्या करता होगा examples आप देखो tiger lion इसका भी और नेम carnivores ही आता है but आपको यह धान में आ रहा है कि यह जो top consumers है या apex consumers है यह क्या कर जाते है यह frog और owl को खौजाते है right but tiger and lion को को खौता है नहीं अगर उनकी dead body पड़ी भी रही तो भी कोई animal उसे नहीं खौता हाँ microorganisms आकर उन्हें बिल्कुल destroy कर सकते है तो यहाँ पे इंदा नाम जैसा है top consumers तो यह सच में top consumers है and last one is omnivores तो omnivores का और नेम आपको दिखा दे रहा है mixed consumer तो यह क्या है सब कहते है means greenery भी खाएंगे means flesh भी खाएंगे तो क्या करते है एक short हम भोल सकते है कि they are vegetarians and non-vegetarians means both तो दो खा जाते है ठीक है the examples are humans तो हम से ही हम समझ सकते है कि humans क्या करते है तो humans greenery भी खाते है और flesh भी खाते है and beer तो यह हो गया हमारे लिए introduction अब हमारे लिए text group में जो दिया है that is food chain and food web तो आपको food chain यह आपने already study कर लिया है तो food chain क्या है तो हमें पता तो होना चाहिए भाई food chain गया तो आपके text group में page number 81 पर 7.1 डाइग्राम शो की है that is food chain ठीक है तो जो मैंने आपके बोड पर भी बना रहुका है बट मैंने यहां पर उनका labeling किया है आपके text group में उसे draw किया हुआ तो अगर exam में आता है तो आपको draw नहीं करना है आपको उसे label करना है तो सबसे पहले यहां पर हमको दिख रहा है sun sun rays या sunlight तो आपको बता है कि जो जितना भी greenery है वो क्या करते है with the help of sunlight they do photosynthesis and they make their food ठीक है तो जैसे ही उन्होंने अपना food prepare किया और खुद ग्रोह हुए वैसे ही उनको खाने वाले कौन हो चाहते है grasshopper okay तो सबसे पहले starting होगी हमारी source से sun then grass तो grass को खाने वाला grasshopper then grasshopper को खाने वाला रहेगा frog then frog को खाने वाला है snake आपको पता होगा कि snake का जो favorite food है वो है frogs and rabbits तो फिर snake को खाएगा eagle and finally eagle को और कोई नहीं खा सकता तो इसे कौन खाएगा microorganisms इन्हें बिल्कुल decompose कर जाते हैं इनकी dead bodies को वो finish कर जाते हैं okay तो यह क्या होगा हमारा complete wood chain बट यह तो ओरल ही मैंने आपको बता दिया अब चलो इसकी definition देख लगते कि भही इसका हम exact define कैसे करेंगे interactions आपको दिखे रहा है यह interaction कि sunlight को grass खा जाता है फिर grass को grass of a frog frog snake snake eagle eagle microorganism यह जो interactions आ रहा है go on continuously in between producers consumers and supervised तो सभी के पीछ में continuously क्या हो रहा है interaction होते चले जा रहा है and without interaction there is no any ecosystem तो ecosystem अगर है तो यहां पे यह continuously interaction होता ही रहेगा so there is definite sequence in these interactions which is called as food chain okay तो definite sequence जो आ रहा है continuously ठीक है तो यह important word है कि जो continuously definite sequence जो आ रहा है and this interaction is called as food chain okay but अब food chain तो है but आपकों से पुछोगे की माम ग्रास को खाने वाला तो simply grass आपर नहीं होता और भी तो बहुत होते है जैसे की deer फिर ग्रास को खाने वाली cow, boat सब भी तो खाते है ठीक है फिर definite sequence फोड़ी नहीं आ रहा है grass को simply grass को खाने वाले बहुत सारे animals है फिर grasshopper को भी खाने वाले बहुत सारे है frog को भी खाने वाले बहुत सारे मिल जाएंगे तो single thing जो रहगी या single जो जैसे हम लोग बोल रह प्रोडूसर्स या greenery तो इनको खाने वाले simply single chain तो नहीं है ना इस atmosphere में तो ऐसे बहुत सारे जो है जो हम बोल सकते है participants तो यह भी तो उनी चीज़ को खा जाते है तो अब उनका क्या करें तो उनके लिए भी हमारे पास है ecosystem consist of many food chains समझना रहा है many food chains तो simply grass के लिए अगर आपने ले लिया तो हमने दिखा cow, deer, goat है ना so on तो क्या होगा ecosystem consist of many food chains that interconnected at various levels तो सब मनदब simply low level में अगर हम देख रहे है तो grass grass ऑपर अगर थोड़ा सा high level में चलते है तो grass deer, grass cow, grass goat है ना तो यह क्या होता है various levels so does form food web तो अग ऐसे से जो होता है ना क्या क्या होगा वह होगा food web तो एक ही thing है but single thing को खाने वाले बहुत सारे web तो actually web का meaning होता है क्या बलाजाता है उसको net है ना जाला जिसको बोलते है तो है क्या actually net तो एक चीज रहगी और उसमें बहुत सारे हमारे जो है participants language इसको खाने वाले रह सकते है तो अब यह food web को हम लोग detail में study करते है on page number 82 चलने है food web के लिए तो food web actually क्या है food web and organisms may be the prey for many other organisms तो अब यहां पे जो food web आप लोग देख रहा है तो मैंने आपको पहले से ही गता दिया कि food web जो हो रहा है single thing है या single जैसे plant है तो plant को खाने वाला simply cross over नहीं रहता है तो एक ही thing को खाने वाले बहुत सारे है तो ऐसे समय में जो कुछ भी form होगा वो होगा food web तो अब actually detail में हम लोग science की language में चल रहा है तो कैसे होगा यह हम लोग study कर रहा है and organism और मैं तो यहां पे ब्राण कर गया example ले रही हूँ organisms may be the prey for many other organisms so example example दिया हुआ है and insect feeds upon leaves ठीक है तो leaves पे वो insect अपने आपको मतलब खा के वो रहा है but क्या हो रहा है single leaf को वो खा रहा है no वो खा रहा है various plants various plants so but the same insect is the prey for many many different animals so simply single greenery को खाने पादा एक insect but that insect is feeding for many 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 different animals now it will form an intricate web instead of a linear food chain तो वो क्या रहा है यहां पे simply chain form नहीं हो रहा तो क्या रहा है यह भी वो भी वो भी ऐसे बहुत साह तो this is called as intricate web such intricate network is called food web अब आपको शाय समझ में आ गया है कि जो single element है उसको खाने वाले जो बहुत सारे आ रहे है that intricate web is called as food web food webs are found everywhere in the nature तो हर जगह आपको मिलेगा हर जगह यहां पर ऐसे होड़गा कि जो भी जीजर उसको single खाने वालब को भी single एक chain में नहीं आएगा वो बहुत सारे intricate web में आएगे तो अब यहां पे हमारे पास test book में 7.2 diagram दी हुए अगर आप page number 82 पे देखो तो तो आपको क्या देख रहा है वहाँ पे अगर आपने देखा आपको देखना ही पड़ेगा क्योंकि there are a lot of animals and plants there so आप वहाँ पे दिया हुआ grass, banana और कोई a tree दिया हुआ है ठीक है फिर आपको दिया हुआ rabbit squirrel, deer zebra tiger, monkey इसे बहुत सारे animals वहाँ पर दिया हुए है और आपको वहाँ पर उन्होंने कुछ questions raise किये तो आपको read करना है और उसके questions आपको find out करना है और एक single question मेरा आपके लिए है कि यहाँ पर जितने भी जैसे बनाना लिख रहा है या पर जितने भी greenery लिख रहे है तो इसको खाने वाले कौनसे कौनसे animals है वह आप मझे बता दो तो यहाँ पर आप तो मुझे बता नहीं पाऊँगे जो आपको diagram में show है उन में से squirrel greenery को खाएगा deer greenery को खाएगा monkey greenery को खाएगा rabbit greenery को खाएगा तो आप green plants को खाने वाले को आप क्या गर रहे हो point out कर रहे हो तो आपको ध्यान में आ रहा है कि greenery को खाने वाले सिंप्ली सिंगल में नहीं आ रहा है it is inner web ठीक है तो यह हो गया हमारा food web तो अब चलते है food web से ही लेकर कुछ एक different topic और वो topic है energy pyramid pyramid तो आपने सुने है Egypt में है but वहां बर ममी को रखा हुआ आपको किसकी ममी है ममी नहीं it is called as mummy तो यह जो है वो Egypt वाले pyramid है अब हमको यहां पर energy pyramid study करना है तो अब इस pyramid के अंदर आपके पास में क्या दिखाई दे रहा है ठीक है और आपके अंदर आपके अंदर यह energy pyramid क्या है अब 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 कर लिया था herbivores it is in first tropic level तो इनको खाने वाले herbivores अब herbivores को खाने वाले components second tropic level they are called as carnivores ठीक है तो carnivores में दोनों आ जाते हैं कौन से कौन से दोनों आपको अगर याद है तो इसमें आते है secondary consumer और इसमें आता है apex और top consumers तो यह होगे हमारे carnivores which is counted in second tropic level then third में कौन आ रहा है Omnivores oh my god मतलब हम जो humans हैं सबसे अपर position में है and it is in third topic level तो अब हो क्या रहा actually herbivores feed on producers then carnivores feed on herbivores and omnivores feed on herbivores and all producers तो सबको खाने वाला omnivores तो अब actually हमें यह यह जो energy pyramid show किया हुआ है तो यह क्या indicate कर रहा है so each level is called as tropic level a tropic level is the step at which the organisms obtain its food in the chain तो अब यह topic level है जो हर एक step पे आपको दिखाई दे रहा है तो हर एक organism उस step के according अपना अपना food लेता है और वो उस पे feed करता है और उस पे वो grow करता चला चाता है then the amount of matter and energy gradually decreases from producers at lowest level to top consumers at the highest level तो actually हमें यही तो समझना है जो हमारे यहां पर last sentence में दिखा हुआ है तो क्या है जो amount है चीक है उसका मतलब जो सबसे upper position है जो middle है और सबसे last stage में तो amount क्या हो रहा है क्या हो रहा है amount of matter and energy तो simply energy को यह लेकर जाते है तो इन्होंने कहा है कि जैसे जैसे हम अपन में जाते जाहेंगे amount of energy decreases और जितना last पे है मतलब जितना lowest level पे है उतना ज्यादा maximum energy तो इसलिए देखो हमें greenery ज्यादा खाना होता है अगर हमने green plants को या डिरेक्टली कच्चे vegetables को खा जाते हो तो आप बहुत ही ज्यादा healthy रहते हो तो यहां पे हमें यहीं समझना है कि producers at lowest level तो top consumers at the highest level energy gradually decreases दीरे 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 energy decrease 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 होते चले जाती है तो इसलिए देखो राम जो low level के चोटे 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 जो भी आपके greenery को खाने वाले जितने simple example ले लेता है तो उसमें maximum energy है maximum कितना तेज़ दौड़ता है my god तो है क्या उसकी सहत का राज है producers तो वह क्या खाता है जितना lowest level में हम लोग आएंगे उतना maximum energy हमारे body में count होटी तो अब यहां पे textbook में introduction of scientists तो actually यह जो energy pyramid अभी अभी अपने study किया है traffic level का तो यह कहां से आया तो यहां पर है हमारे पास में scientist चार्ल्स जो की बीयर से related था in England ठीक है तो अब यहां पर जो बीयर से उसने study करके complete energy pyramid पर फॉर्म किया था तो वहां से ही फिर यह पर यह पर यह पर यह पर चलते ही चला गया अड इस pyramid अड अड रिए जिसे हम traffic level या energy pyramid तो यह जो हर बार new जो आ जाता है ना हमारे लिए तो यह किसी scientist के वजह से आता है जिन्होंने हर बार कुछ एक नया आपके लिए लाया है तो इसी वजह से फिर हम उनके honor में उसको वही नाम दे देते है तो आगे भी आपको यही study करना है कि कौन से scientist में क्या find out किया था और इसी वजह से उनके honor में उनको उस चीज को जो उनको ने find out किया था उसको उनी का नाम या जर नेम ऐसा देकर उनको honor कर दिया जाता है तो अब यह था Eltonian pyramid आपके लिए homework है page no.82 पे जो use your brain बागर है आपको वो diagram देखना है और उससे जो big questions है आपको उसके answers find out करना है तो बाकी का हम लोग next period में या next video में हम लोग study करेंगे okay thank you